हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel MS I T I job पे। तो हम आप लोग के साथ फिर से जुड़ चुके हैं एक नए requirement के साथ। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं तो आयसर बस एवं ट्रक निर्माता कंपनी, जिसमें iti pass out कैंडिडेटों के लिए जो है गेट भर्ती जो है चलने वाला है। तो 10 जनवरी को जो भी Candidate पार्टिसिपेट करना चाहते हैं गेट पे जाके आपको इसमें पार्टिसिपेट करने होंगे। तो ये जो भर्ती प्रक्रिया रहेगी केवल मेल कैंडिडेट्स के लिए जो है रहने वाला है। तो इसमें आपका एज लिमिट जो रखा गया है 18 से 26 साल रखा गया है। 8 घंटे का जो है आपका ड्यूटी रहेगा। तो जो भी Candidate इसमें पार्टिसिपेट करेंगे उनको मैं बता दूं तो इसमें आपको डिप्लोमा कोर्स जो है फ्री ऑफ कॉस्ट जो है प्रोवाइड की जाएगी। तो ये जो भर्ती प्रक्रिया रहेगी लर्न एवं अर्न प्रोग्राम के तहत जो है आपका सिलेक्शंस किए जाएंगे। तो गेट भर्ती के माध्यम से जो है आपका सिलेक्शंस किए जाएंगे। 10 जनवरी को आपको गेट नंबर 1 पे पहुंच के इस requirement में पार्टिसिपेट करने होंगे। उसके बाद जो है आपको नेक्स्ट दिन ही आपका सिलेक्शन इसमें ज्वाइनिंग करा दिया जाना चाहिए। तो जो भी Candidate इच्छुक है पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वीडियो के लास्ट तक बने रहें। सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को इस requirement से रिलेटेड देने वाला हूं कि कौन-कौन से state के Candidate और किस क्वालिफिकेशंस के साथ और कैसे आपका सिलेक्शन इसमें किए जाएंगे। तो सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि जो भी साथी अभी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें ताकि जो भी ज़रूरतमंद है उनके पास जो है वीडियो का नोटिफिकेशन जा सके और वो लोग भी जाके इस गेट भर्ती में जो है पार्टिसिपेट करके एक जो है सुनिश्चित जॉब पा सकें। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं iti pass out उम्मीदवारों के लिए जो है आइसर ट्रक एवं बस निर्माता कंपनी पिथमपुर जिला धार मध्य प्रदेश में नीम स्कीम के तहत जो है बैचलर ऑफ वोकेशनल ट्रेनिंग यानी बीवोक कोर्स के अंतर्गत जो है 3 वर्षों के लिए जो है आपको रख के डिप्लोमा और साथ ही साथ बीटेक के समकक्ष बीवोक कोर्स जो है प्रोवाइड करने के लिए जो है ये requirement गेट भर्ती के माध्यम से जो है अपना सिलेक्शन कर रही है। तो सभी राज्यों के उम्मीदवारों के लिए जो है ये भर्ती प्रक्रिया रहेगी, जिसमें योग्यता जो रखा गया है आपका 12वीं प्लस जो है iti pass out होना आपके पास अनिवार्य है। केवल लड़कों के लिए जो है भर्ती प्रक्रिया रहेगी, इसमें फीमेल्स Candidate जो है एलिजिबल नहीं रहेंगी। iti ट्रेड मेंशंस की अगर बात कर लें तो electrician, diesel mechanic, tractor mechanic, motor mechanic, fitter, turner, welder और मशीनिस्ट के Candidate जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। 18 से 26 साल आपका एज लिमिट रखा गया है, 26 साल से आपका एक भी दिन ऊपर नहीं होना चाहिए इसमें। और साथ ही साथ इसमें स्टाइपेंड और अन्य सुविधाओं की अगर बात कर लें तो आपका बेसिक स्टाइपेंड जो रहेगा आपको 10,182 रुपये प्रोवाइड किए जाएंगे। अगर आपका अटेंडेंस 26 दिन रहता है महीने में, यानी 100% अटेंडेंस आप देते हैं कंपनी को, तो आपको 1000 रुपये अलग से प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसको इंक्लूड करने के बाद जो है आपको 11,182 रुपये जो है कुल स्टाइपेंड पर मंथ 8 घंटे का रहने वाला है। वेतन में वृद्धि आपको हर साल जो है 1000 रुपये देखने को मिल जाएगा। 3 वर्ष जब आपके पूरे होंगे तो आपको 27,000 अलग से आपको मुफ्त बोनस जो है प्रोवाइड किए जाएंगे। और जो है इसमें बोनस आपका जो रहेगा हर समय उपलब्ध रहेगा, जैसे दीपावली, साथ ही साथ अन्य जो है फेस्टिवल आएंगे जिस पे आपको बोनस जो है कंपनी की तरफ से दिए जाएंगे।
कार्यकाल जो आपका रहेगा, जो आपका ड्यूटी आवर्स रहेगा वो आठ घंटे का रहेगा। शिफ्टों में आपको काम करने होंगे। ओवर टाइम जो है आपको कंपनी के नीति नियम के अनुसार जो है प्रोवाइड किए जाएंगे। आपको कैंटीन की फैसिलिटी जो है कंपनी में प्रोवाइड की जाएगी, जिसमें आपका एक टाइम का नाश्ता, एक टाइम का खाना और दो टाइम जो है आपको चाय की व्यवस्था दो सौ रुपये मात्र में जो है पर महीने प्रोवाइड किए जाएंगे। निःशुल्क भर्ती प्रक्रिया रहेगी। यूनिफॉर्म, सेफ्टी शूज जो है आपको कंपनी की तरफ से निःशुल्क दिए जाएंगे। इसके लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने होंगे। भर्ती प्रक्रिया की बात कर लें तो किस डेट में आपको भर्ती करनी है, होना है ये, तो आपको 10 जनवरी को सुबह 11 बजे से 1 बजे के मध्य जो है आपको गेट पे पहुंच के इस भर्ती प्रक्रिया में पार्टिसिपेट करने होंगे। तो इसका कैंपस प्लेसमेंट कहीं लगने नहीं जा रहा है, डायरेक्ट कंपनी के गेट से ही ये भर्ती प्रक्रिया 10 जनवरी को सुनिश्चित किया गया है। डॉक्यूमेंट्स की अगर बात कर लें तो बायोडाटा यानी रिज्यूम आपके पास होना चाहिए, दसवीं बारहवीं आईटीआई की मार्कशीट से Aadhaar card, voter ID, bank passbook, passport size photo और ओरिजिनल एवं जो है हर एक डॉक्यूमेंट्स के आपके पास दो दो फोटो कॉपीज जो है होनी अनिवार्य है। तो पता की अगर बात कर लें तो कहाँ पे जाके आपको किस जगह पे जाना है इस requirement में पार्टिसिपेट करने के लिए, तो आप लोग देख सकते हैं गेट नंबर दो आईसीआईसीआई बैंक एटीएम के पास जो है आयसर ट्रक एवं बस आप लोग देख सकते हैं व्हीकल कमर्शियल व्हीकल आयसर चौराहा पिथमपुर जिला धार इंदौर के पास जो है मध्य प्रदेश में आपको जाके पार्टिसिपेट करने होंगे। तो ये जो कंपनी का ये एड्रेस है जहाँ पे आपको जाके इस requirement में पार्टिसिपेट करने होंगे। तो जो भी Candidate को मैं ये सब जानकारी दिया हूँ, इसके अतिरिक्त आपको कोई अन्य सुविधाएं नहीं दी जाएगी। रहने एवं एक समय के खाने की व्यवस्था आपको स्वयं करनी होगी। इस प्रशिक्षण में प्रशिक्षु को जो है उत्तीर्ण होने के लिए अगर आप एक साल कंपनी को देते हैं तो डिप्लोमा इन ऑटोमोबाइल्स में आपको डिप्लोमा दिया जाएगा। दो वर्ष आप देते हैं तो एडवांस डिप्लोमा इन ऑटोमोबाइल्स में आपको डिप्लोमा दिए जाएंगे। तृतीय वर्ष जो है आप पूरा करते हैं तो bachelor of vocational in automobiles में जो है आपको स्नातक डिग्री के समकक्ष यानी बीटेक के समकक्ष जो है आपको जो है डिप्लोमा प्रोवाइड किए जाएंगे। बीवोक कोर्स उसको बोला जाता है। तो ये जो है बीवोक कोर्स आपका बीटेक के समकक्ष होता है। तो जो भी Candidate इच्छुक हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। निःशुल्क जो है आपको ये भर्ती प्रक्रिया प्रोवाइड की जाएगी। ना ही कंपनी को ना किसी थर्ड पार्टी को आपको एक भी रुपये चार्जेस पे नहीं करने हैं। तो जो भी Candidate को जो है कोई जानकारी चाहिए तो आपको नीचे कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड किया गया है। तो जो भी Candidate इस पर कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो सुबह नौ बजे से आप पाँच बजे शाम तक जो है कभी भी आप कॉल करके इस requirement से रिलेटेड जानकारी ले सकते हैं। तो इसमें आपको एक चीज़ लिख के नोट्स में दिया गया है नीचे कि उपरोक्त जानकारी जो आपको दी गई है उसके बारे में आपको कोई भी जानकारी नहीं पूछना है, सौ परसेंट रियल जानकारी है। तो दोस्तों आप लोग जाकर इसमें पार्टिसिपेट कीजिए, कोई भी डाउट है तो एक बार हमें भी कमेंट कीजिए, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। और ऐसे ही लेटेस्ट कैंपस प्लेसमेंट की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए जो है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को ऑल पर रखें। तो चलिए दोस्तों हम फिर मिलेंगे एक नए requirement के साथ, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।